आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। मैंने इसमें कुछ जो बटन मेरे पास बच जाते हैं या अगर इकट्ठे रखे हुए या कुछ टाइम गुजर जाता है तो उनके स्टोन्स वगैरह निकल जाते हैं तो वो मैं एक सेपरेट एक पैकेट में डाल देती हूँ। तो अभी मेरे पास आजकल कुछ थोड़ा सा फ्री टाइम था तो मैंने उनको सबको इकट्ठा किया और एक एक करके जिस तरह से भी समझ आती गई उसको मैं अटैच करती गई हूँ। ये मेरे पास बटन्स के तौर पे या टिक्की स्टोन जैसा होता है उस तरह से ये सरोस्की टाइप इनको कहते हैं, ये रखा हुआ था, ये मैंने इसके सेंटर में जॉइंट कर दिया और इसको अब साइड पे कर देते हैं। अच्छा, ये मेरे पास एक पट्टी पड़ी हुई थी, बटन पट्टी, लेकिन इसमें से भी काफ़ी नग निकल गए, तो इसको भी मैंने संभाल लिया क्योंकि इसके नग बहुत खूबसूरत हैं, इसके स्टोन्स नग, तो इसमें से काफ़ी काम आए हैं। जैसे ये मैंने दो तीन निकाल के कुछ इसमें डाले हैं, अभी एक इसके अंदर ऐड कर दूँगी। और ये भी एक इयरिंग्स था, वो भी बटनों में बहुत अच्छे इस्तेमाल में आ जाते हैं, ये दो भी बन सकते हैं हैंगिंग के तौर पे। इसमें से भी नग निकले हुए थे, तो जैसे एक ये छोटा पीस था, इसमें से दो तीन नग निकाल के तो इसको भी करके साइड पे कर दिया। बाकी मैं बताती हूँ, जैसे एक मेरे पास एक मैंने इसका भी सेंटर में से निकला हुआ था, तो ये शेप मिलनी बहुत मुश्किल हो जाती है। तो अगर आप गौर करें तो ये वाले बटन बहुत इजीली मार्केट में अवेलेबल हैं, हर जगह से मिल जाते हैं, अलग अलग साइज़ में, स्क्वायर में, राउंड में, ओवल शेप में। तो मैंने ये वाला जो, जैसे ये थोड़ा सा ब्लैक हो गया है, अब ये बटन ये बटन कपड़ों में इस्तेमाल में नहीं आ सकता, तो इसको भी साइड पे रखा था। थोड़ा सा कटर से या प्लास से इसको खोल लेना है, इस तरह से बाहर आ जाएगा। एक मैंने इसके अंदर लगाया है, ये थोड़ा सा कॉपर शेड में है। जैसे अब ये इतना खूबसूरत बटन है, लेकिन सिर्फ इसका ये पार्ट नहीं है, ये उतर गया था और मिला भी नहीं दोबारा। तो अब इसको फेंकने से बेहतर है कि इसको थोड़ा सा रख दिया जाए। कई दफ़ा समझ नहीं आती कि क्या करें, लेकिन बाद में एकदम ख्याल आता है कि ये चीज़ हो सकती है। तो बस ये बी सेवन थाउजेंड ग्लू लेके मैंने इसमें ये लगाई और इस तरह से इसको जॉइंट कर दिया। और कितना इसके साइज़ के लिहाज से ये परफेक्ट आया है, और ये इतनी अच्छी ग्लू है कि इससे ये उतरेगा भी नहीं जल्दी, और एक अच्छा फैंसी बटन जो है वो रीन्यू हो गया है। इसको भी साइड पे कर दिया। अच्छा, अब जैसे मेरे पास एक ये भी एक पीस था, इसके हिसाब से कोई चीज़ समझ नहीं आ रही थी कि क्या किया जाए। फिर ये लेस के अंदर से मैं मैं कई दफ़ा फूल यूज़ कर लेती हूँ, तो ये फूल मुझे अचानक नज़र आ गया। अब ये फूल है, इसको भी, क्योंकि अब ये स्टिचिंग से तो नहीं लग सकता, लेकिन इससे ये बहुत मजबूती से जुड़ जाएगा। उसके सेंटर में इसको भी रखा और बस इसको यूँ अटैच कर दिया, दबा देना अच्छी तरह, और इनको ओवरनाइट बिल्कुल छोड़ देना है साइड पे।
थोड़ा सा बैक पे भी लगा देती हूँ। बस इनको एहतियात से रात के लिए छोड़ देंगे और ये परफेक्ट इसके साथ जॉइंट हो जाएगा। जैसे अब ये वाला है, इसका भी खूबसूरत सा मोर है और इसका भी स्टोन नहीं है। तो इसके अंदर से मैं ये स्टोन निकालूँगी, लेकिन इसको मैं डायरेक्ट अगर इससे निकालूँगी तो इसकी पॉलिश पीछे से ख़राब हो जाएगी। तो इसको हल्का सा लाइटर से बस थोड़ा सा गर्म करेंगे और इसको हाथ नहीं लगाना, क्योंकि इसके साथ मेटल है, ये गर्म हो जाता है। तो ये इजीली ये रिमूव हो गया इस तरह से। ये भी मुझे अचानक बस मेरा, मैंने इसे करके देखा है तो ये कोई कुछ चीज़ें आप प्रैक्टिस करते हैं तो वो हो जाती हैं इस तरह से। ये भी हमारा बटन अब रीन्यू हो गया है। तो ये एक छोटी सी टिप थी। अच्छा अब ये एक, ये भी खूबसूरत सा बटन है, इसके सेंटर में कोई नग था या मुझे याद नहीं। तो इसमें मैंने इस तरह से किया है कि मैंने साइज़ देख लिया। अब अगर आपके पास भी ऐसी कई दफ़ा चीज़ें निकल आती हैं तो आप देखें, आपके पास जो भी घर में मोती रखा हो तो उसको आप इसके साथ जॉइंट करें। और ये इसे बड़ा साइज़ का भी लग सकता था, लेकिन मेरे पास सामने भी यही रखा था, तो इसको मैंने इस तरह से कर दिए। और एक ये भी चीज़ है, इसके लिए भी दो नग मैंने इसी में से लिए थे, तो ये भी लगाना बता देती हूँ। और इस तरह से जब आप, ये ज़रूरी नहीं कि आप ख़रीद सकते हैं या नहीं, लेकिन अपने हाथ से जब भी आप कोई चीज़ क्रिएट करते हैं या इस तरह से जॉइंट करते हैं तो उसकी जो खुशी होती है उसका कोई नेमुल बदल नहीं है। तो आजकल ये रिवाज कम हो गया, लोग हाथ से इस तरह के काम नहीं करते। तो अगर आपने अच्छा टाइम कहीं स्पेंड करना है तो आप थोड़ा सा हैंड वर्क करें, इससे बहुत एक थेरेपी होती है और आपका जहन बढ़ता है और यही करते करते आप कल को कामयाब भी हो जाते हैं। तो ये देखें, खूबसूरत बटन रेडी है। बस अब मैंने इनको छेड़ना नहीं है, कल तक ये कंप्लीट अपनी जगह पर सेट हो जाएंगे और इस्तेमाल में आ जाएंगे। फिर कोई भी आपके पास घर में इतनी सारी चीज़ें ऐसी रखी होती हैं, उनको ज़ाया ना करें। जैसे ये ये वाला बटन है, इसमें जो नग हैं वो आपको मिलेंगे नहीं कहीं भी। तो अगर एक बटन डैमेज हो भी गया है उसको रख दें, उसके नग निकाल के वही हल्का सा लाइटर से गर्म करके किसी चीज़ से पकड़ के तो उसका नग।